नमस्कार मैं सीमा त्रिपाटि मेरे चैनल इजी लाइब भी सीमा में आप सभी का स्वागत है अज मैं आप लोगों के साथ सेर करने जा रही हूं चिली पनीर जो की खाने में इतना ज्यादा स्वादिष्ट होता है और सभी लोगों को बहुत ज्यादा ही पसंद है बच्चों को भी खास करके यह पसंद है तो मैं इसको चाइनीज स्टाइल में नहीं बनाओंगी और मैं उसे देशी स्टाइल देने की कोशिज करूंगी तो यह वीडियो आप पुरा देखिएगा और यह खाने में बिल्कुर उसी तरह का स्वादिष्ट लगेगा लेकिन मैं उसे इं दोंगी और इसमें मैं आपको टिप्स भी दूंगी कि हमें क्याु चीजे इसमें किसके जघह से हमें क्या डालना है और हम इसे बहुत ही आसन तरीके से पनाईगे तो चलिए अगर आपको चिली पनीर बनाना पहुत मुंस्किन लगता है तो आज चलिये यूफ को बताती हूं कि छी पनीधि कितना ज्यादा असान है बनाना और सवादिष्ट हुई जलते seconds पनीधि विद्व किरे माया चल्वित मैं बाणास करते हैं तो सबस्ते पैर मैं आपको बता दूं कि हमें क्या लाल मिर्च है इसको मैं बाद में बताऊंगी क्या करना है और ये लेसन अध्रक को मैं महीं महीं चुक्रों में काट ली हूँ ये टमाटर सॉस है और ये घर का सिर्का निकाला हुआ है ये गन्ने का सिर्का है और ये नीबु का रस है और ये सिमला मिर्च और प्याज है इसको मैं देखे चार फाल काट करके और इसके प्याज को मैं इसे निकाल ली हूँ सब उसके विल्कुल एक एक वो परत तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं ये सिमला कस्मी लाल मिर्च है इसमे मैं थोड़ा सब पानी डाल करके मैं इसका एक पेश्ट जैसा ब स्टाहिल में बनाऊंगी और उससी ज्यादा ये खाने में स्वाधिक लगता है आप विश्वास कीजिए एक पाला इसको बना कर देखिएगा और आप इसको इसी तरह बनाना चाहेंगे तो इसको मैं गोल बना करके इसमें डाल दूंगी और मिक्स कर लूंगी अच्छे से अगर ज्यादा चाहिए तो आप ज्यादा डाल लीजिए और ये कॉर्ण फ्लावर है तो इसको मैं दो चमज के कजीब में माचर मैं डाल रही हूँ और एक Çमज के करीम में भर भर करके मैं डालूंगी मैयदा और इन सभी कीजरों का मैं इस तरह सूखा ही मिक्स करूंगी आ कभी तो इसको घोल बना करके आप करते होंगे डिब करके एक अच्छा से कोड कोडिंग नहीं हो पाती है तो आज मैं आपको बताओंगी कि यह अच्छे से कोडिंग कैसे होता तो इस तरा सूखा ही आप इसको मिला दीजिए और दस मिनट चिलिए मैं रग दूँँगी और ये मैदा दो चमच के करी में आरोट है और उसमें मैं एक चमच भरके मैदा डालूँगी और इसका मैं पतला घॉल बनाऊंगी ताकि मैं इसके आगे सब्जी में यूज कर सकूं तो मैं इसको पहले तयार क जो होता है वो अंदर जारके बैठ जाता है, तो इसको इपनाफ प्राइय करें जा लेती हुँ. 10 मिंट मरणा हो गया है, तो मैं कहाई में तयल ढालूंगी भी सारा searching है अप इसको सेलो-स्राइवि केंड़ women. तो यह जितना तेल है उतना मैं इसमें पनी के टुकड़े को डाल दूंगी गैस का फ्लेम मेरा मीडियम टूलो रहेगा ताकि यह अच्छे से फ्राई हो सके इस तरह से आप चील पनी अगर बनाएंगे तो आप इसी तरह से ही आपको लगेगा कि मैं बना के खाओं कि इसका टेस्ट जो है बहुत ज्यादा अच्छा और कलर भी बहुत अच्छा आता है जो ब्लैक कलर आ जाता है वो देखने में भी नहीं अच्छा लगता है और जितनी भी पनीर मेरी थी मैं सब को इस तरह से थोआ थोआ करके पहले फ्राइ कर लूँगी उसके बाद मैं आगी का प्रोसर आपको बताती है तो देखिए मैं इसमें थोआ सब और था तो मैं इसको निकाल दीनी मुझे जितना तेज चाहिए था मैं इसमें छोड़ दीनी यह अधरत रहसन का जो मैं महीन महीन इसको चौप कर ली थी तो इसको मैं पहले डाल दूँगी और इसको थोड़ी देर के लिए मैं खाली स्वाटे करूँगी बहुत ज्यादा इसे मुझे नहीं भूनना है तो अब देखिए यह हो गया है तो जिस आप देख रहे हैं कि अ अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च इसको मैं बीच से पतला पतला करके चीदा लगा करके काट ली हूँ यह बहुत ज्यादा केश्टी लगता इसमें आप इसका मातरा बढ़ा घटा भी सकते हैं क्योंकि तीखा अगर आप नहीं खाते हैं तो इसको आप न दाल दूँगी कॉन फ्लावर के जगह में आप अररोड भी यूज कर सकते हैं तो सेम टेस्ट आता है बस जो भी आपको उस समय मिल जाए आप इसको आप डाल दीजे और इसको बाद मैं इसको मिक्स कर लूँगी इसको अच्छे से मिक्स करना पड़ता है क्योंकि वो नीच इसमें डाल देती हूं आप इस जगां पर थोड़से लाल मिर्च भी डाल दीजेगा यह टमाटर सॉस है इसको दो चमबच के करीब में मैं डाल दहीं हूं और इस सब सारी चीजें आपको घर में हमेशा मिल जाएंगी यह नीवू का रस है तो यह आधा नीवू था मैं इस चौनिंगर की जगा में सोया सोस दोनों नहीं डाली हूं तो मैं इसमें इसके जगा में गरेलू नीवू डाली हूं को दाले हूं।ningar और झेटीकव डालेगा में सुया सोसिर्का लताएंगी पानी आपको अच्छे चला लूँकूर टाकी यह अच्छे से मिक्स हो जाए अब इसमें मैं इसको चलाने के बाद मैं इसमें अब थोड़ा सा स्वादनुसा नमक डालूंगी तो आप अपने स्वादनुसा नमक इसमें डाल दीजिए क्योंकि हमें इसमें बहुत ज्यादा ग्रेवी नहीं बनाना है तो मैं उसी इसमें नमक डालूंगी और इसको अच्छे से चला लोंगी, गैस का फिलेम मेरा मेडियम तो लो ही रहेगा, इसको हाई फिलेम में नहीं बनाना है, और ये घर का सिर्का है, ये गन्य गरश का सिर्का है, ये बहुत ज़्यादा टेश्टी और स्वाधिश लगता है, अगर ये आप पूर न मिले, तो आप इसके जगह में बेनिगर यूज कर सकते हैं, तो मैं इसमें सारी चीजे घर का ही यूज कर, जैसे आप अगर आप गाउं से हैं, तो आपको इस सारी चीजे मिल जाएंगी हमेशा, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप गाउं में रहती हैं, तो बेनिगर श तो इसमें मै पनी जो मैं फ्राइ की थी वो इसमें मैं डाल करके अच्छे से चला लूँगी और ये मेरी सब्जी अब बिल्खुल खाने के लिए जारी हो गया है तो नेक्ट वीडियो मैं फिर मिलती हूं तक तक के लिए भाई